Next topic is very important topic, Nernst equation. देखिए, इससे जो है एक न्यूमेरिकल एटलीस्ट कंफर्म है जो आता ही आता है बोर्ड लेवल में, और ऑब्जेक्टिव में भी इसे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। तो Nernst Equation एक्चुअली इसका यूज़ क्या है, देखिए हमने याद हो मैंने आपसे कहा था कि पहले हम चीज़ों को स्टैंडर्ड करेंगे, मींस कंसंट्रेशन हमने कांस्टेंट कर दी थी एट वन मोलैरिटी और वन बार प्रेशर पर लेंगे और टेम्परेचर को 298 केल्विन पर लेंगे। लेकिन अगर मान लीजिए टेम्परेचर अलग हो, कंसंट्रेशन डिफरेंट हो, तो उस केस में कैसे हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, वो हमने यूज़ कर मतलब कैलकुलेट करने with the help of Nernst equation. पहले मैं आपको थोड़ा इक्वेशन लेकर उसे क्वेश्चन कराऊंगा और लास्ट में इसको हम Nernst Equation को वेरीफाई करेंगे। हालांकि इसका बोर्ड से कोई लेना देना नहीं होता, लेकिन यह है कि हाँ आपको आनी चाहिए चीज़ें। तो Nernst Equation क्या है, देखिए Nernst Equation होती है E is equals to E naught minus two point three zero three R T upon N F log product upon reactant. ठीक, अब इसमें E क्या है, E है EMF और electrode potential at any given concentration and temperature. ठीक है, जो E यहाँ पे हम ले रहे हैं वो E जो है हमारा वो ये है कि EMF और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, तो E से आप इलेक्ट्रोड पोटेंशियल या EMF को लिखते हैं। ठीक, तो एट एनी गिवन कंसंट्रेशन, क्योंकि इसमें नॉट नहीं है, और ये E नॉट क्या है, इसमें E नॉट हो गया स्टैंडर्ड EMF और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, जिसमें कंसंट्रेशन में वन मोलारिटी रखनी है, टेम्परेचर 298 केल्विन टेम्परेचर लेना, जो स्टैंडर्ड वैल्यू हम पीछे भी कैलकुलेट कर रहे थे, पिछला टॉपिक हम सारा इसी का डिस्कस कर रहे थे। तो ई नॉट है स्टैंडर्ड EMF और electrode potential which is calculated at standard condition, and E also an electrode potential but which is calculated at any given concentration और at any given temperature. R, जो इस इक्वेशन में आर दिया है, जो आप जानती हैं आर होता है गैस कांस्टेंट, और यहाँ पर क्योंकि हम बात कर रहे हैं एनर्जी की, तो यहाँ जो गैस कांस्टेंट लेंगे वो है 8.314 जूल कैलोरी इनवर्स मोल इनवर्स, ये आर की वैल्यू होगी। हालांकि आपको अभी फार्मूला इसको और मॉडिफाई करेंगे, आपको आर का यूज़ नहीं करना है, आपने एफ का यूज़ नहीं करना है इस फॉर्मूले में, बाकी चीज़ों का यूज़ करना है, बट आर और एफ को हम देखते हैं कैसे करेंगे सॉल्व। टी जो है ये है temperature in kelvin, T is temperature in kelvin, और एफ जो है ये है फैराडेज कांस्टेंट, वन फैराडे की वैल्यू होती है nine six five zero zero coulomb, ये होता है charge on one mole of electron, इसे हम फैराडे कहते हैं। ठीक, और एन जो यहाँ पे है, एन है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लॉस्ट और गेन, मतलब ऑक्सीडेशन होगी तो लॉस होगा, रिडक्शन होगी तो गेन होगा, इसे कहते हैं एन। और प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, आपको याद हो इक्विलिब्रियम में हम लिखते थे क्यू सी, दो चीज़ें होती हैं, के होता है क्यू होता है। के होता है equilibrium constant which is at equilibrium, Q होता है रेशो एट एनी कंसंट्रेशन। तो पी जो है ये कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट है, आर जो है वो कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट है, ठीक है। आर यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट हम यूज करेंगे। तो अब देखिए ये जो आपका फॉर्मूला था उस फॉर्मूले ने क्या किया, जो एन सॉरी एफ की वैल्यू, are की वैल्यू, टी की वैल्यू, क्योंकि जनरली जो रिएक्शंस होती हैं वो हम कैलकुलेट करते हैं एट गिवन स्टैंडर्ड कंडीशन। तो नॉर्मली रूम टेम्परेचर यूज होता है तो 298 हम सभी जगह यूज़ करते हैं, फैराडे की वैल्यू फिक्स है। तो वो वैल्यूज पुट करने के बाद जो फाइनल इक्वेशन बना, जो मैं अभी आपसे कह रहा था, वो ये है, सबसे important equation, E is equals to E naught minus point zero five nine. ये कहाँ से आया? ये आया जो वैल्यूज थी पिछले इक्वेशन में उसको सॉल्व करने के बाद। N number of electron transfer, क्योंकि ये रिएक्शन टू रिएक्शन चेंज होते हैं इसलिए इसको आप फिक्स नहीं कर सकते। लॉग प्रोडक्ट अपॉन रिएक्शन, यहाँ जो लॉग हम यूज़ कर रहे हैं टू बेस टेन वाला यूज़ कर रहे हैं। देखिए दो इक्वेशन है, एक इक्वेशन ये है, ये डायरेक्ट इक्वेशन है, इसमें वैल्यू सीधी पुट करेंगे आंसर आ जाएगा। जबकि जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है वो ये है जो आपको मैंने ऊपर दी थी, E is equals to E naught minus two point, देखिए two point three zero three R T और एफ, इनको सॉल्व करने पर पॉइंट जीरो फाइव नाइन आता है जो मैंने लास्ट में पुट किया हुआ है, ठीक है। तो ये इक्वेशन आपको याद रखनी, स्टैंडर्ड इक्वेशन, इसे कहते हैं Nernst Equation कहते हैं। E is equals to E naught minus two point three three R T upon N F log P upon R. इसका यूज़ करके जो इक्वेशंस हैं इनका यूज़ करके हम कैलकुलेट कर सकते हैं इलेक्ट्रोड की भी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और सेल की भी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो पहले हम इलेक्ट्रोड की निकालेंगे, फिर हम आएंगे सेल पर। बहुत ध्यान से एग्जाम्पल्स को समझिए कैसे करना है। जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है, find reduction and oxidation potential for, ये दिया है F E two positive point zero one molarity slash F E. अब यहाँ पे एक इलेक्ट्रोड सिर्फ दिया, सेल नहीं दिया हुआ। At twenty five degree Celsius given that E naught for F E two positive slash F E, इसकी वैल्यू आपको दी है point minus four five volt, ये आपको दे रखी है। F E two to F E जा रहा है, मतलब रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू गिवन है, ठीक है। स्टैंडर्ड कंडीशन में आपको निकालनी कब है, आपको निकालनी at this given concentration point zero one molarity पर, ठीक है। अब देखिए बच्चों, इसमें जो है हमें रिडक्शन भी निकालनी है, ऑक्सीडेशन भी निकालनी है। आप कोई सी भी पहले निकाल सकते हो, आपको फॉर्मूला उस तरह से थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। जैसे हम, क्योंकि हम रिडक्शन को स्टैंडर्ड लेके चलते हैं, तो पहले हम यहाँ रिडक्शन पोटेंशियल निकाल लें। देखिए रिडक्शन पोटेंशियल जो है, वही रिडक्शन का मतलब क्या हुआ, एफ ई टू पॉजिटिव था, इसने दो इलेक्ट्रॉन गेन किए, कन्वर्ट हो गया किसमें, एफ ई सॉलिड में। एफ ई टू पॉजिटिव से कन्वर्ट हुआ एफ ई सॉलिड में। अब यहाँ पर F E two positive concentration point zero one given है, टू इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर, एन की वैल्यू टू दे दी, यहाँ एफ ई सॉलिड है और आपको पता ही है पिछले क्लास में आप कर चुके हैं कि सॉलिड और लिक्विड की कंसंट्रेशन हमेशा वन होती, यूनिटी होती है। तो फॉर्मूला लिया हमने E is equals to E naught minus point zero five nine over N log of product upon reactant. अब देखिए यहाँ ये प्रोडक्ट है एफ ई, ऊपर आएगा, एफ ई टू पॉजिटिव नीचे आएगा क्योंकि ये क्या है, रिएक्टेंट है। तो और एन की वैल्यू टू पुट करेंगे, ई नॉट की वैल्यू पॉइंट फोर्टी फाइव आपको गिवन ही है। तो हमने ये सारी वैल्यूज पुट करने के बाद जो है देखिए क्या बना, ये आ गया इसका आपका यहाँ पर ये आ गया E is equals to, ये ई नॉट की वैल्यू गिवन थी minus point four five minus point zero five nine, ये वैल्यू आपके फॉर्मूले में ही है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टू, ऊपर एफ ई नीचे एफ ई टू पॉजिटिव। अब इसमें एफ ई की वैल्यू क्या है, एफ ई की वैल्यू हमारे पास क्या है, वन है, क्यों, क्योंकि सॉलिड है। F E two positive point zero one, तो ये कितना हुआ ten to the power minus two, ऊपर जाके ten to the power two हो जाएगा, टू आगे लिया है, लॉग टेन, लॉग टेन की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। इसको सिंप्लीफाई किया, ये वैल्यू आ गई आपकी सॉल्व करने के बाद सारी minus point five zero nine volt, ये आ गया आपका रिडक्शन पोटेंशियल। आपको रिडक्शन भी निकालना था, ऑक्सीडेशन भी निकालना था, हमें पता है कि दोनों का अपोजिट होते हैं साइन वाइज, मैग्नीट्यूड सेम होता है। तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितनी हो जाएगी इसी की, इसी की ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हो जाएगी पॉइंट फाइव नाइन। तो रिडक्शन भी आ गई, ऑक्सीडेशन भी आ गई, दोनों पोटेंशियल हमने कैलकुलेट कर ली। तो इस तरह से आप दोनों वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। दूसरा देखिए ये फिर है, कहा है find reduction potential and oxidation potential for क्या दिया है, C R solid, C R three positive, concentration point one molarity at twenty five degree Celsius, E naught for C R three C R minus point seven five volt given है। अब देखिए यहाँ पे भी हमें रिडक्शन और ऑक्सीडेशन निकालनी है, तो हम पहले रिडक्शन निकालते हैं। ठीक है, एक चीज़ को स्टैंडर्डाइज कर लो, reduction C R three positive, three electron gain किया, सी आर में कन्वर्ट हुआ, इसकी कंसंट्रेशन पॉइंट वन गिवन है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन थ्री आ गए, same formula E is equals to E naught minus point zero five nine over N, N की जगह क्या आ जाएगा थ्री, प्रोडक्ट क्या है क्रोमियम, रिएक्टेंट क्या है सी आर थ्री पॉजिटिव। ठीक है, तो हमने वैल्यूज पुट कर दी, ई नॉट की वैल्यू हमें गिवन थी, थ्री पुट किया, ये वन पॉइंट वन सिंप्लीफाई किया, ये आ गई इसकी रिडक्शन पोटेंशियल। रिडक्शन पोटेंशियल अगर किसमें आएगी minus point seven six अच्छा, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल उसका अपोजिट हो जाएगा, तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी। तो आपको ऑक्सीडेशन पोटेंशियल भी मिल गई, रिडक्शन पोटेंशियल भी मिल गई। तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, रिडक्शन पोटेंशियल हम दोनों इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने जो अभी निकाला है, ये हमने इंडिविजुअल इलेक्ट्रोड की इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकाल ली है, ठीक है। सेल की अभी हमने नहीं निकाली। सेल की जब हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालेंगे तो सेल में देखिए कैसे निकालते हैं। सेल की इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालनी हो तो उसके लिए क्वेश्चन ये है, हमने यहाँ पर क्या किया, देखो थोड़ा सा मैंने आपको समझाने के लिए जो पिछले दो हाफ सेल थे दोनों को कंबाइन करके एक कंप्लीट सेल बनाया और उस सेल की इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालेंगे हम, ठीक है। जो पिछले दो न्यूमेरिकल थे वो दो हाफ सेल थे, एक में क्रोमियम का यूज़ किया था हमने, एक में आयरन का। उसी को कंबाइन करके जब सेल बनाया गया तो उसकी वैल्यूज कैसे आएँगी वो यहाँ देखते हैं। कहा है find E M F of the cell. अब देखिए आपको सेल की ई एम एफ निकालनी है, क्या गिवन है, C R, C R three positive, chromium concentration point one molarity, वही सेम ली हमने, F E two positive point zero one molarity same है, एफ ई सेम चीज़, ठीक है। यहाँ पर वही आपका राइट हैंड साइड कैथोड होता है, लेफ्ट हैंड साइड एनोड होता है, एनोड पर ऑक्सीडेशन, कैथोड पर रिडक्शन एट 25 मतलब स्टैंडर्ड कंडीशन पर, मतलब टेम्परेचर स्टैंडर्ड है, कंसंट्रेशन चेंज है, देखो कंसंट्रेशन अलग है। E naught C R three positive C R की वैल्यू हमारी भी minus point seven five volt given थी, E naught F E two positive F value minus point forty five given थी। तो ये आपको जो है क्या निकालना है, सेल निकालना है। देखिए अब यहाँ मैं आपको दो मेथड बताऊंगा, हालांकि हम एक मेथड यूज नहीं करेंगे, बट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। अभी हमने दोनों का क्या निकाला था, ई सेल निकाला था दोनों इलेक्ट्रोड का। तो अगर हम डायरेक्टली फॉर्मूला देखें भाई ई सेल क्या होगा, ई सेल होगा E cathode minus E anode, दोनों की रिडक्शन पोटेंशियल। भाई ई सेल ही तो निकालना है आपको, E M F of the cell निकालना है। तो E M F of the cell क्या हो गया, E of cathode reduction potential minus E of anode reduction potential. अभी पीछे हमने दोनों की निकाली है, यहाँ पर कैथोड में क्या है, एफ ई है। एफ ई की वैल्यू हमारा आंसर कितना आया था, minus five zero nine minus anode का कितना आया था, minus point seven six nine nine. दोनों को पुट किया, सॉल्व किया, ये आंसर आया। ये देखिए ये मेथड जो है, इस मेथड में थोड़ा लंबा केस है। अभी हमने पहले एक अलग इलेक्ट्रोड का निकाला, फिर दूसरे इलेक्ट्रोड का निकाला, फिर उसके बाद यहाँ के पुट करेंगे तब आंसर आएगा। इसी को दूसरी मेथड से, जो शॉर्टकट मेथड है जो हमें यूज़ करनी है, उस मेथड से कैसे निकालेंगे वो देखिए। जो सेकंड मेथड हमारी है वो हम Nernst Equation का यूज़ करके उससे कैलकुलेट करेंगे। यहाँ देखिए हमने लिखा E is equals to E naught cell minus point zero five nine over N log of product upon reactant, ठीक है।
अब इसमें पहले इक्वेशन को बैलेंस करते हैं क्योंकि हमें एन चाहिए। तो क्या किया हमने, क्रोमियम है gives out C R three positive plus three electron, iron F E two positive plus two electron gives out F E, ठीक है। अब इस वाले में थ्री इलेक्ट्रॉन है, इसमें टू इलेक्ट्रॉन है, इन इक्वेशन को कंबाइन करेंगे तो हमारी जो सेल इक्वेशन आएगी उस सेल इक्वेशन में इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। जबकि कंडीशन क्या होती है, जब भी हम सेल रिएक्शन लिखते हैं तो उसमें इलेक्ट्रॉन नहीं होना चाहिए, इसलिए हमने क्या किया, ऊपर वाली इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई किया, जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, नीचे को थ्री से मल्टीप्लाई किया, थ्री टू ज़ा सिक्स, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएंगे। तो फाइनल इक्वेशन क्या बन गई, two C R plus three F E two positive, two C R three positive, three F E, ये आ गया। अब यहाँ पर देखिए भाई ये क्रोमियम है, सॉलिड स्टेट में है, इसकी कंसंट्रेशन वन होगी। ये आपका आयन फॉर्म में इसकी गिवन है ten to the power minus two. Chromium यहाँ भी आयन की फॉर्म में इसकी वैल्यू गिवन है, ये सॉलिड है, इसकी वन होगी, और number of electron three to the six, six electron transfer हो रहे हैं इसके अंदर, तो ये आ गया नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब ई not cell निकाल लेते हैं पहले। ई not cell क्या होगा, E naught of cathode minus E naught of anode, reduction potential, oxidation, दोनों की रिडक्शन पोटेंशियल, आपको दोनों वैल्यूज क्वेश्चन में गिवन थी, वैल्यूज पुट की, आ गया पॉइंट थ्री जीरो वोल्ट आ गया। ये आ गया आपका ई not cell. अब फॉर्मूले पे आ जाओ तो E cell is equals to क्या होगा, point three zero minus point five nine upon six log of. अब यहाँ देखिए थोड़ा सा ही चीज़, chromium C R three positive का स्क्वायर, क्यों, जिस नंबर से आपको मल्टीप्लाई किया इक्वेशन में आपने, जैसे यहाँ पर इक्वेशन देखिए एफ ई के आगे थ्री है, क्रोमियम के आगे टू है, तो ये नंबर पावर में आते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे सी आर थ्री पॉजिटिव का क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा, और एफ ई टू पॉजिटिव का क्यूब आ जाएगा। बाकी देखो हम लेते हैं प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, प्रोडक्ट में एफ ई भी है, रिएक्टेंट में सी आर भी है, बट इन दोनों कंसंट्रेशन वन होगी क्योंकि सॉलिड में कंसंट्रेशन वन होती है, इसलिए हमने यहाँ पर इसको नहीं यूज़ किया है। अब इसके बाद क्या किया हमने, तो ई सेल क्या आ गया, point three point zero five nine divide by six log of दोनों की वैल्यूज पुट कर दी, इसको सिंप्लीफाई किया, आंसर आ गया पॉइंट टू सिक्स वोल्ट। देखो ये इससे भी पॉइंट टू सिक्स आया और पिछले से भी पॉइंट टू सिक्स था, तो दोनों से आंसर सेम आएगा, बट ये प्रोसेस लेंदी है, ये प्रोसेस जो है आपने यूज़ करनी है दूसरी वाली, इसके थ्रू हमने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यूज़ वगैरह कैलकुलेट करनी है। इसे कई सारे न्यूमेरिकल्स अभी हमने करने हैं। Next numerical is find EMF of cell at 25 degree Celsius. Cell given है आपको Zn, Zn2 positive 0.1 molarity, salt bridge Sn2 positive 0.001 molarity Sn। अब देखिए इस और साथ में E naught की वैल्यूज गिवन है, Zn2 positive Zn minus point seven six, E naught for Sn2 positive Sn minus point one four volt.
आपको ई नॉट की वैल्यूज़ भी गिवन है दोनों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर फिर अगेन वो आपको सिंपल क्या निकालना है, E M F of the cell निकालना है, ठीक है, एट गिवन कंसंट्रेशन कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला वही हमारा पुराना, E cell is equals to E naught cell minus point zero five nine over N log of product upon reactant, log of product upon reactant. E naught cell पहले निकालेंगे, E naught cell, E naught of cathode minus E naught of anode, दोनों के रिडक्शन पोटेंशियल लेंगे। आपको गिवन ही रिडक्शन पोटेंशियल गिवन है, देखिए जेड एन टू पॉजिटिव से जेड एन में कन्वर्ट हो रहा है, एस एन टू पॉजिटिव से एस एन में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब दोनों की ही रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यूज ही गिवन है। वो वैल्यूज पुट कर दी, ये आ गया आपका ई नॉट सेल आ गया आपका पॉइंट सिक्स टू वोल्ट, ये आ गया आपका ई नॉट सेल। अब रिएक्शन वाइज हम बात करें तो रिएक्शन जिंक पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, Z N gives out Z N two positive plus two electron, tin पर रिडक्शन हो रहा है, S N two positive plus two electron gives out S N. Overall reaction बन जाएगी। अगेन जिंक सॉलिड है, concentration one, S N two positive के ten to the power minus three given है, Z N two positive ten to the power minus one given है, आपको पॉइंट जीरो वन और point, point one and point zero zero one given है दोनों, ठीक है। तो दोनों concentration, number of electron transfer two हो गए, सीधा फॉर्मूला पुट किया, E cell is equals to point six two minus point zero five nine, N की value two, product upon reactant, product upon reactant की वैल्यूज सब्सटीट्यूट कर दी, ठीक है। वैल्यू सब्सटीट्यूट करने पर जो है इसका आपका आंसर आ रहा है, ये है, ये आंसर आ गया E cell is equal to point six two point zero divide two ten to the power minus one three, solve किया, ये आ गया पॉइंट फाइव सिक्स वोल्ट। तो सिंपल वही तरीका जो है हमें E M F of the cell calculate करने का। उसके बाद देखिए अब ये न्यूमेरिकल्स थोड़ा सा यहाँ पर चेंज है, यहाँ पर हमने इलेक्ट्रोड्स वगैरह चेंज किए हैं। देखिए क्या कहा है, अगेन कैलकुलेट आपको ई एम एफ ही करना है, E M F of the cell calculate करना है। ई सेल की वैल्यू यहाँ पर ई सेल की वैल्यू गिवन है, यहाँ पर आपको ई एम एफ निकालना है, E M F of the cell, नहीं sorry, E M F of the cell given है point zero nine two volt at twenty five degree Celsius. कहा है कि प्लैटिनम, यहाँ पर इनर्ट इलेक्ट्रोड है, प्लैटिनम जब लिखा जाए मतलब इनर्ट इलेक्ट्रोड है, हाइड्रोजन गैसियस फॉर्म में वन बार प्रेशर, ये कन्वर्ट हो रहा है एच पॉजिटिव एक्वस में वन मोलैरिटी। सॉल्ट ब्रिज यहाँ पे गिवन है एम फोर पॉजिटिव एक्वस, यानी कि एम फोर कोई भी एक मेटल आयन है जिसका फोर पॉजिटिव चार्ज है, aqueous to gives out M two positive aqueous slash platinum, platinum electrode है।
अब यहाँ पे M positive to M two, M four positive to M two positive cathode है और एच टू टू एच ये आपको क्या दे रखा है, एनोड दे रखा है। अच्छा, ई नॉट दे रखी है दोनों की, E naught for M N four positive, M N two positive point one five one, E naught hydrogen का आपको पता ही जीरो वोल्ट होती है। यहाँ पर कहा है कि आपको कैलकुलेट क्या करना है, देखिए आपको ये दिया हुआ है M two positive to M N four positive का जो रेशियो है is equal to ten to the power X है, तो एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ये जेई एडवांस का जो है क्वेश्चन है, हम्म, अभी दो साल पहले आया था, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ईजी क्वेश्चन है, कुछ नहीं आपको कैलकुलेट करना। देखिए E cell, E naught cell point zero five nine over N log product upon reactant, जैसा कि हम लिखते आए हैं। ई नॉट सेल निकालिए, E naught of cathode reduction potential minus E naught of anode की रिडक्शन पोटेंशियल, वैल्यूज पुट की, आंसर आ गया पॉइंट वन फाइव वन वोल्ट। ये तो आ गया आपका ई नॉट सेल की वैल्यू। अब ई सेल में हम गए, ई नॉट सेल की वैल्यू पुट कर दी जो आई थी अभी कैलकुलेट करके, minus point five nine divide by two. Electron transfer यहाँ पर टू हो रहे हैं, ठीक है, कैसे हो रहे हैं देखो, रिएक्शन ये लिखी हमने, H two plus two H positive ion two electron, वही हाइड्रोजन एच टू की फॉर्म में होता है तो two H positive ion produce करेगा। M N four positive two electron gain करके एम एन टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो रहा है, तो ओवरऑल रिएक्शन में टू से टू कैंसिल, ये रिएक्शन आ गई। एच टू की वन बार कंसंट्रेशन आपको दे रखी है कंसंट्रेशन, और एच पॉजिटिव आयन की वन मोलैरिटी दे रखी है, मेटल में आपको वैल्यूज निकालनी है। तो हमने यहाँ पर वैल्यू पुट की point one five one point zero five nine over two log of, देखिए यहाँ जो आपके प्रोडक्ट हैं, प्रोडक्ट में क्या क्या था, एच पॉजिटिव आयन, इसके आगे टू था तो स्क्वायर हो गया, M two positive ion divide में यहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऑफ हाइड्रोजन लिखेंगे और एम फोर पॉजिटिव यानी कंसंट्रेशन। तो ये मैंने इस तरह से लिखना है इसमें, एच पॉजिटिव आयन का square, M two positive ion, partial pressure of hydrogen, M four positive ion, ये आ जाएगा यहाँ पर। अब इसको सबको वैल्यूज़ को पुट किया, देखिए यहाँ वैल्यूज़ पुट की हमने, ई सेल, ये आगे ई नॉट सेल की वैल्यू हमने कैलकुलेट की थी point zero six divide by two, N की वैल्यू टू थी, log H positive concentration one, तो उसका square, partial pressure of hydrogen also one, और रेशो दे रखा था M two positive to M four positive का ten to the power X. Value E cell की वैल्यू पॉइंट जीरो नाइन टू है, ये पॉइंट वन फाइव वन है, माइनस में यहाँ पर क्या ten to the power X, X आगे ले आए, एक्स की वैल्यू कैलकुलेट की और ये एक्स की वैल्यू आ रही है टू आ रही है। तो इस तरह से एक्स की वैल्यू निकालनी थी। इजी से आप खुद देखो कितना इजी इजी क्वेश्चंस आते हैं, बस ये है वो कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि कंसेप्ट क्या होता है, उसके अकॉर्डिंगली आपने सॉल्व करना। नेक्स्ट जो है देखिए होता है कंसंट्रेशन सेल। कंसंट्रेशन सेल किसे कहते हैं, ये याद है, कंसंट्रेशन सेल वो सेल होते हैं जिसमें एनोड और कैथोड दोनों इलेक्ट्रोड सेम मेटल के होंगे, उसे कहते हैं कंसंट्रेशन सेल कहते हैं। अब सेम मेटल के होंगे तो यहाँ पर एक चीज़ आएगी, आगे बताऊंगा क्या होगा कि बस याद रखिए, concentration cell are those cell in which both the electrode are of the same material. ठीक है, जैसे यहाँ पर एक न्यूमेरिकल लेके हम सॉल्व कर रहे हैं, find EMF of the concentration cell. EMF आपको सेल दिया हुआ है Ag, Ag positive ion point two molarity, Ag positive ion two molarity slash Ag. Concentration cell में हम क्या करते हैं, इसको कंसंट्रेशन को सी वन सी टू भी मान के बहुत जगह सॉल्व करते हैं, बट आप सिंपल फार्मूला जो हम पीछे लगाते आ रहे थे वो भी यूज़ करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। E cell is equal to E naught cell minus point zero five nine over N log of again वही प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो है कंसंट्रेशन सेल में जो चीज़ आपको ध्यान रखनी थी वो क्या थी, क्योंकि बोथ the electrode same है, दोनों की ई नॉट की वैल्यू सेम होगी, तो जब आप ई not cell निकालेंगे तो उसकी आंसर जीरो आ जाएगी, क्योंकि सेम है सेम वैल्यू माइनस होगी। भाई ई कैथोड भी आपका सेम है, एनोड भी सेम है, दोनों की वैल्यू स्टैंडर्ड वैल्यू सेम होंगी, पुट करेंगे तो जीरो आ जाएगा। तो दोनों इलेक्ट्रोड जो है सेम होने की वजह से आपकी ई not cell की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आएगी। ई not cell की वैल्यू आपकी जीरो हो जाएगी। अच्छा, रिएक्शन वाइज देखिए, A G, A G positive ion plus electron, A G positive electron, A G solid. अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन तो कैंसिल हो गया। अच्छा, सिल्वर सॉलिड, सिल्वर सॉलिड ये भी कैंसिल हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि सेम चीज़ है। बट ये आयंस को आप कैंसिल नहीं कर सकते क्योंकि दोनों कंसंट्रेशन अलग गिवन है, इसलिए यहाँ पर अल्टीमेटली क्या आएगा, A G positive ion two molarity, मतलब जो अभी आपका आएगा A G positive ion point two molarity, वो तो अकॉर्डिंग टू द इक्वेशन आप लिख सकते हैं। तो ई सेल क्या हो गया, ई एम एफ तो जीरो ही है, point zero five nine, electron transfer इस सेल में वन हो रहा है, लॉग दोनों वही प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, सॉल्व की वैल्यू क्या आ गई, point zero five nine volt आ गई। इस तरह से आप कंसंट्रेशन सेल को सॉल्व कर सकते हैं। कंसंट्रेशन सेल क्या होता है वो हम क्लियर कर सकते हैं। तो ये तो की बात देखिए, हमने अभी जो डिस्कस किया वो हमने किया Nernst Equation क्या होती है, Nernst Equation को कैसे कैसे हम यूज़ करते हैं, ठीक है, इजीली फॉर्मूले यूज़ करके कैसे कैलकुलेट किया जाता है, बहुत इजी चीज़ है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसमें अलग-अलग चीज़ें आप कैसे निकालने आई वो आप निकाला। अब हम बात करने जा रहे हैं Nernst Equation ड्राइव कैसे की जाए। देखिए Nernst Equation ड्राइव होती है थर्मोडायनेमिक इक्वेशन से, जो हमने अभी पीछे थोड़ी देर पहले मतलब टॉपिक पिछला किया था उसी पर बेस्ड है। हालांकि इसका जैसे मैंने कहा कि इतना इंपॉर्टेंस सब्जेक्टिव वाइज नहीं है, बट आपको फिर भी आनी चाहिए। सिंपल तरीका देखिए, हमने अभी किया था delta G is equals to minus N F E cell. Delta G Gibbs free energy change, N number of electron transfer, F Faraday electricity, E cell electrode potential या EMF of the cell at any given concentration. And delta G naught means standard Gibbs energy change, same things, E naught cell is standard EMF of the cell. ठीक, ये होता है। डेल्टा जी जो है इक्विलिब्रियम में इसका एक फॉर्मूला था, delta G is equals to delta G naught plus two point three zero three R T log Q. यहाँ क्यू जो है वो है रिएक्शन कोशेंट, यानी प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट को आप क्यू भी लिखते हैं। ठीक, तो ये एक फॉर्मूला है जो नया यहाँ पर यूज हो रहा है, ये हमने प्लस वन में था, delta G is equals to delta G naught plus two point three zero three R T R gas constant T temperature log Q. अब देखिए डेल्टा जी की वैल्यू पुट कर दी minus N F E cell, delta G naught की minus N F E naught cell plus two point three zero three R T log Q means product upon reactant. इस इक्वेशन को दोनों साइड एन एफ से डिवाइड किया, एन एफ से डिवाइड करेंगे माइनस एन एफ से, ये कैंसिल, ई सेल बच जाएगा, यहाँ ई not cell बच जाएगा, ये प्लस का माइनस हो गया two point three zero three R T upon N F log P upon Q, ये प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट। टेम्परेचर वही, अगर रूम टेम्परेचर लेते हैं, आर गैस कांस्टेंट लेते हैं, टी फैराडे वो, तो यहाँ पे उसी वही जो हमने पिछले केस में किया था, ई सेल क्या आ गया आपका, E naught cell minus point zero five nine over N log P upon R. तो ये देखिए ये हो गया वो स्टैंडर्ड फार्मूला जो हमने ड्राइव करना था, ये हो गया वो जनरल फार्मूला जो हम न्यूमेरिकल्स में यूज़ करते हैं। तो इस तरह से आप वैल्यूज़ को कैलकुलेट कर सकते हैं या Nernst Equation जो है उसको ड्राइव कर सकते हैं। इजी वे था, कोई मतलब वो हार्ड वो नहीं है, सिंपली ड्राइव हो सकता है। उसके बाद देखिए एक थोड़ा और न्यूमेरिकल डिफरेंस यहाँ पे लिया हमने, सेल डिफरेंस था, zinc solid Z N S O four aqueous, copper sulphate aqueous, copper, ठीक है। Concentration of Z N two positive is ten times of the concentration of C U two positive ion, ठीक है। Find delta G given E naught cell one point one volt, ये गिवन है, ठीक है। ये न्यूमेरिकल भी जेई में एडवांस का ही है, अभी एक साल साठ सत्रह अठारह में आया था, ठीक है। तो E cell is equals to E naught cell minus point zero five nine over N log product, same formula given. E naught cell की वैल्यू डायरेक्टली गिवन है वन पॉइंट वन, Point zero five nine divide by two log product में हमारे पास जिंक आएगा, रिएक्टेंट में कॉपर आएगा, ठीक है। अब इन्होंने कहा है कि जो जिंक की कंसंट्रेशन है टेन टाइम्स ऑफ कॉपर है, इसलिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसका रेशो टेन आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई किया, ये आ गया वन पॉइंट जीरो सेवन वोल्ट, मतलब ये आ गया आपका ई सेल की वैल्यू। हमें डेल्टा जी निकालना था, तो डेल्टा जी क्या होता है, minus N F E naught cell, values put कर दी, ये आ गया minus two zero six point five one kilo joule. तो इस तरह से आप डेल्टा जी की वैल्यू, मतलब अलग अलग तरह के न्यूमेरिकल्स देखिए, आप तरह के आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के करा दिए न्यूमेरिकल्स, आपको अब करने आने चाहिए। अब इसमें एक छोटा सा रिलेशन और यूज़ होता है, वो ये है कि आपको जो है Nernst Equation यूज़ करके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है। Equilibrium constant using Nernst equation. Next topic अपना equilibrium constant using Nernst equation. तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है, equilibrium constant using Nernst equation. अब देखिए आपको पता है कि इक्विलिब्रियम में डेल्टा जी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। डेल्टा जी हमने तीन केस लिए थे, delta G less than zero, delta G greater than zero और delta G equals to zero. अगर delta G equals to zero होता है तो इक्विलिब्रियम होगा, लेस देन जीरो है तो स्पॉन्टेनियस, ग्रेटर देन जीरो है तो नॉन स्पॉन्टेनियस। ये याद रखिए, स्पॉन्टेनियस का मतलब फॉरवर्ड रिएक्शन, नॉन स्पॉन्टेनियस मतलब बैकवर्ड रिएक्शन हम यूज करते हैं, ठीक। तो delta G is equals to क्या होता है, minus N F E cell होता है। ये फॉर्मूला भी पीछे ही देखा हमने, ठीक है। क्योंकि इक्विलिब्रियम है तो डेल्टा जी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Zero equal to minus N F E cell, E cell की वैल्यू क्या हो गई, जीरो हो गई। तो एट इक्विलिब्रियम ई सेल भी जीरो होता है, और हमने देखा था स्पॉन्टेनियस के लिए E cell greater than zero होगा। अब Nernst Equation यूज किया, E cell is equals to E naught cell minus two point three zero three R T upon N F, ठीक है, log product upon reactant. Product upon reactant को हम क्या कहते हैं, क्वोशेंट भी कहते हैं, और यही होता है K C equilibrium constant if condition is taken at equilibrium. तो अब यहाँ पर देखिए एक चीज़ यहाँ पर जो है ध्यान रखनी है वो ये आपने रखनी है, अभी हमने ऊपर ई सेल जीरो किया था, तो ई सेल की वजह ई not cell zero नहीं होगा, ई सेल यहाँ जीरो होगा। ई सेल जीरो हो गया तो ये क्या आ गया, E naught cell minus two point three three R T upon N F log of K C, log of K C आ जाएगा। तो E naught cell is equals to this वाली हो गई, log K C is equals to ये आ जाएगा रेंज करके। अब टेम्परेचर फैराडे और आर की वैल्यू पुट कर दी तो log K C is equals to बन गया आपका formula final N E naught cell upon point zero five nine. ये सिंपली फार्मूला है किसके लिए, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, ठीक है, using Nernst equation. N number of electron, E naught cell क्या है, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, और पॉइंट जीरो फाइव नाइन ये कांस्टेंट वैल्यूज हैं जो उसमें कैलकुलेट करके आती हैं। तो इस तरह से आप ये वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं।